Inspiring Brains में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है वरुण भारद्वाज और मैं आज आपको बताऊंगा कि हम अपनी Pendrive को password protected कैसे बना सकते हैं या फिर किसी भी removable hard disk, hard drive को हम password protected कैसे बना सकते हैं। तो फिर चलो आज का सेशन हम शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करी जाए कि आपको password protected Pendrive बनाने की ज़रूरत क्या है। कल को जैसे आपकी Pendrive खो जाती है या आपकी Pendrive में कुछ भी ऐसा data होता है, चाहे वो पिक्चर्स हो गई या वीडियो फाइल हो गई, तो वो किसी भी अनजान बंदे के पास जा सकता है। तो इसलिए मेरा रिकमेंडेशन ये रहता है कि आप हमेशा अपनी Pendrive पे password लगा के रखिए। कल को आपकी Pendrive खो भी जाए तो आपका कुछ भी data लीक ना हो, चाहे आपकी फ़ोटोज़ हो, वीडियोज़ हो। तो फिर चलो मैं आपको पहले ये बताता हूँ कि आपको क्या चाहिए होगा। सबसे पहले आपको ये देखना पड़ेगा कि आपका जो Windows version है वो BitLocker feature को सपोर्ट करता है। BitLocker feature Microsoft ने अपने लिमिटेड वर्जन में दी गई है, जैसे प्रोफेशनल हो गया या आपका Windows 7 का जैसे Ultimate होता था उसमें आता है, या Windows 8.1 10 का जो प्रोफेशनल होता है या Enterprise होता है वो सपोर्ट करता है। कैसे चेक कर सकते हैं हम? My computer की प्रॉपर्टीज में जाके, तो राइट क्लिक करें my computer पे, प्रॉपर्टीज में जाएं और यहाँ पे आप देख पा रहे होगे Windows 8.1 प्रोफेशनल, तो ये BitLocker feature को सपोर्ट करता है। ये मेरी Pendrive है, removable disk. अब मैं इसमें BitLocker feature से password डालूंगा। तो आपको कुछ नहीं करना, आपको उस Pendrive को सिलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है और यहाँ पे आप एक ऑप्शन देख पा रहे होगे टर्न ऑन BitLocker, इसे सिलेक्ट कर लें। एक चीज का आप और ध्यान रखना, इस प्रोसेस को शुरू करने से पहले आप प्लीज अपनी Pendrive को बिल्कुल खाली कर लें, क्योंकि ये हमारी Pendrive को फॉर्मेट करेगा तो आपका जो भी data होगा वो उड़ जाएगा। तो आप पहले अपने data का एक अलग से बैकअप बना के रख लें, उसके बाद आप इस प्रोसीजर को फॉलो करें। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे ऑप्शन बता रहा है कि हमें अपनी Pendrive को कैसे अनलॉक करना है, password की हेल्प से या फिर स्मार्ट कार्ड की हेल्प से। मैं password वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ और ये मुझसे पूछ रहा है कि password का जो कॉम्बिनेशन होना चाहिए वो upper case, lower case, number, spaces, symbol. तो ठीक है, password मैं रखता हूँ test@2017, जिसमें मैं टी को कैपिटल डालूंगा।
ठीक है, अब ये मुझसे पूछ रहा है कि मैंने password डाल दिया, इन केस मैं password भूल जाऊं तो मैं कैसे अपनी Pendrive को वापस से अनलॉक कर पाऊंगा। या तो मैं उसे माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट में सेव कर लूं, या सेव टू फाइल में कर लूं, या जो भी रिकवरी की होगी उसे मैं प्रिंट कर लूं। मैं सेव टू फाइल वाला ऑप्शन कर लेता हूं। इसे मैं डेस्कटॉप पे सेव कर लेता हूं। एक txt file desktop पे आ जाएगी। अब हमें कुछ नहीं करना, हमें सीधा नेक्स्ट करना है। और ये मुझसे पूछेगा कि मुझे पूरी की पूरी Pendrive को इनक्रिप्ट करना है या जितने एरिया में फाइल पड़ी है सिर्फ उतने एरिया को। तो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ कि आप पूरी की पूरी ड्राइव को इनक्रिप्ट करें। थोड़ा सा स्लो प्रोसीजर है बट ये ज़्यादा अच्छा ऑप्शन है। नेक्स्ट कर देता हूँ मैं, स्टार्ट इनक्रिप्टिंग कर देता हूँ। ये प्रोसीजर शुरू हो गया। जब तक ये प्रोसीजर ख़त्म ना हो आप प्लीज़ बीच में पॉज मत करना, इससे Pendrive भी डैमेज हो सकती है। थोड़ा सा लंबा प्रोसीजर है ये, कम से कम 15 मिनट से आधा घंटा ले सकता है। आपके सिस्टम पे डिपेंड करेगा उसमें कितनी रैम है, उसकी क्या कॉन्फ़िगरेशन है। कम से कम आधा घंटा हो चुका है और आप देख पा रहे होगे जो मेरी Pendrive है वो password protected बन चुकी है। अब मेरा नेक्स्ट टास्क क्या होगा, मैं Pendrive को निकालता हूँ और अब ये चेक करेंगे हम क्या ये सही में password protected है या नहीं। जी हाँ, अगर मुझे अब इसे अनलॉक करना है तो मुझे password डालना पड़ेगा। test@2017 में जैसे ही डालूंगा और अनलॉक करूंगा तभी मैं Pendrive को खोल पाऊंगा। अब देखिए Pendrive मेरी अनलॉक हो चुकी है और ये दिखा रहा है this folder is empty. तो मैं क्या करता हूँ, एक पिक्चर फाइल लेता हूँ, ये वाली इमेज फाइल को सिलेक्ट कर लेता हूँ और इस Pendrive में डाल देता हूँ।
ये इसके अंदर चली गई और मैं इसे देख भी पा रहा हूँ। अब नेक्स्ट टास्क क्या करते हैं, आपको याद होगा हम लोगों ने एक रिकवरी की सेव करी थी। तो अब मैं क्या करता हूँ, अगर इनकेस मैं password कभी भूल जाऊँ तो मैं Pendrive को कैसे अनलॉक करूंगा रिकवरी की की हेल्प से। इसे मैं इजेक्ट करता हूँ, वापस से लगाता हूँ। Pendrive मेरी देख पा रहे होगे आप लग चुकी है और ये एक password दिखा रहा है। अब हम इसे अनलॉक करते हैं, बट दूसरी हेल्प से करते हैं। अनलॉक करेंगे, यहाँ पे पूछ रहा होगा मोर ऑप्शन, मोर ऑप्शन पे जाते हैं, एंटर करते हैं रिकवरी की। ये बता रहा है की आईडी इसकी ये है। अगर आप इस चीज को देख पाओ तो ये आइडेंटिफायर है जो कि सेम था। हम रिकवरी की जो नीचे दी गई है उसे कॉपी करते हैं और पेस्ट करते हैं। Unlock, more option, enter the recovery key, unlock. See, pen drive फिर से खुल गई। एक बार हम लोगों ने एक मैनुअली password डाला, दूसरी बार हम लोगों ने रिकवरी की से इसे खोलने की कोशिश करी। तो आप ऐसे अपने कोई भी इंपॉर्टेंट data को Pendrive में आराम से डाल के हाइड कर सकते हो। आपको बस एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, अगर मैं इस Pendrive को फॉर्मेट करता हूँ, जो कि यहाँ पे मैं जैसे जाता हूँ फॉर्मेट पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे स्टार्ट कर देता हूँ, जो भी password होगा या आप समझ लो जो भी मैंने BitLocker से इस ड्राइव को प्रोटेक्ट किया होगा वो उड़ जाएगा। और एक चीज़ और, आपकी जो भी hard-disk हो, यहाँ तक कि अगर आपके सिस्टम में जैसे आपकी लोकल डिस्क होती है, डी ड्राइव, ई ड्राइव, जो भी, आप उसको भी BitLocker की हेल्प से password protected बना सकते हो। जैसे कि मेरी सी ड्राइव है, सी ड्राइव पे रिकमेंड तो नहीं करूंगा क्योंकि इसके अंदर आपका ओएस होता है, but just for an example आपके पास अगर hard-disk हो तो आप उसे सिलेक्ट करोगे तो भी यहाँ पे ऑप्शन शो करता है टर्न ऑन BitLocker, और मेथड वही सेम होगा। और अगर आपको ये जानना है कि ये कौन से कौन से विंडोज़ के वर्जन पे अवेलेबल है तो उसके लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा तो आप वहाँ से देख लेना कि आपका विंडोज़ वर्जन क्या सपोर्ट करता है BitLocker फीचर को। अगर आपका नहीं भी करता हो तो आप किसी अपने फ्रेंड के सिस्टम पे जाके ये सेम प्रोसीजर बना के यूज़ कर सकते हो। एक चीज़ का बहुत ध्यान रखना, मेरे पास जो विंडोज़ थी वो 32 बिट थी, तो अगर मैंने अपनी Pendrive को 32 बिट वाले वर्जन पे बनाया तो वो 64 बिट पे कंपैटिबल होगी। अगर मान लो मैंने 64 बिट वाली विंडोज़ पे बनाया है तो वो 32 बिट वाले पे कंपैटिबल नहीं होगी। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखना। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ नीचे दिए गए लाइक बटन को दबाएं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका जो भी सजेशन हो वो आप कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। हमारी वीडियो को जितना हो सके आप प्लीज़ शेयर करें। तो फिर बस आज के लिए इतना ही। Thank you, bye.